एक जंगल में टोनी अपनी दो बेटियों और अपने पति टोने चिड़े के साथ रहा करती थी। टोनी चिड़िया की दो बेटियां थीं, जिससे उसका पति हमेशा नाराज़ रहता था। इस बार टोनी चिड़िया ने एक अंडा दिया था और उसके पति को उम्मीद थी कि उस अंडे में से एक बेटा ही निकलेगा। देखो टोनी, मैं तुमसे साफ साफ बोल देता हूँ, इस बार ये बेटा ही होना चाहिए। अगर ये बेटी हुई तो मैं तुम्हें और तुम्हारी बेटियों को, तीनों को इस घर से बाहर निकाल दूंगा। ये बात तुम अच्छे से समझ लो। ये आप क्या कह रहे हैं जी? अब लड़का होगा या लड़की होगी ये मेरे हाथ में थोड़ी है, ये तो ईश्वर के हाथ में है ना, ये तो ईश्वर तय करता है। अरे मुझे नहीं पता, मुझे बस इतना पता है कि मुझे इस बार लड़का ही चाहिए। मैं इन बेटियों का बोझ नहीं उठा सकता हूँ। आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? क्यों आप इतनी नफरत करते हैं अपनी बेटियों से? अरे इनको दहेज देना पड़ेगा, इनको पालो, इनको बड़ा करो, इनको दहेज दो, इनकी शादियां करो। बेटा होगा तो कम से कम मेरे बुढ़ापे का सहारा तो बनेगा। और अगर उसने आपको घर से निकाल दिया, वो सहारा नहीं बना, तो आप क्या करेंगे? अरे अरे ऐसा मत बोल, मेरा बेटा बहुत अच्छा होगा, देख मेरी कितनी सेवा करेगा। इस अंडे में से बेटा ही निकलना चाहिए, समझ गई तू? ये कहकर टोना चिड़ा वहाँ से चला जाता है। टोनी चिड़िया रोने लगती है। उसकी आवाज़ सुनकर उसकी पड़ोसन बुलबुल उसके घर आ जाती है। अरे अरे क्या हुआ टोनी, तुम क्यों रो रही हो? <laughs> क्या बताऊं बुलबुल बहन, मेरी दो बच्चियां हैं, इस बार मैंने अंडा दिया है तो ये मुझसे बोल रहे हैं कि इसमें से बेटा ही निकलना चाहिए। अगर बेटी निकल गई तो पता नहीं वो मेरे साथ क्या करेंगे। <laughs> अरे टोनी, तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हारे पति को समझा दूंगी कि उन्हें लड़का और लड़की में फ़र्क नहीं करना चाहिए। मैं भी उन्हें यही समझाती हूँ, लेकिन उन्हें समझ ही नहीं आता। उन्हें तो सिर्फ बेटा चाहिए, बेटियां तो जैसे उनकी दुश्मन है। <laughs> वह दोनों आपस में बात कर ही रही होती हैं, तभी वह अंडा हिलने लगता है और उसमें से एक छोटा सा प्यारा सा बेटा निकल आता है। देखो देखो टोनी, तुम्हारे अंडे में से एक बेटा निकल आया है।
बेटा निकले या बेटी, मेरे लिए तो दोनों ही बराबर हैं। इतने ही टोना चिड़ा भी वापस आ जाता है। अरे इस अंडे में से तो एक बेटा निकला है, मेरा बेटा हुआ है। टोनी, मेरा बेटा हुआ है, मैं जाके अपने दोस्तों को बता कर आता हूँ। टोना चिड़ा अपने दोस्त काले कौवे के पास जाता है। काले कौवे भाई, मेरे बेटा हुआ है। अरे बहुत अच्छी बात है, तुम्हारे बेटा हुआ है, मुझे तो बहुत खुशी हुई सुनकर। कम से कम तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा तो बनेगा। बेटियों का क्या है, इन्हें तो दहेज दो और विदा कर दो। हाँ तुम सही कह रहे हो, मुझे भी बेटा ही चाहिए था। चलो ठीक है, मैं चलता हूँ, जंगल के दूसरे पक्षियों को भी तो बताना है। ये कहकर टोना चिड़ा जंगल के सारे पक्षियों को बताता है और घर वापस आ जाता है। टोनी, मैं आज बहुत खुश हूँ, तूने मेरी ख्वाहिश पूरी कर दी। इतने ही टोनी चिड़िया के पेट में दर्द होने लगता है। आह, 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 तो, टोनी चिड़िया जी, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे लगता है, मुझे लगता है मैं नहीं बचूंगी। आह, टोनी, टोनी, टोना चिड़ा जी, अगर, अगर मुझे कुछ हो जाता है तो आप मेरे तीनों बच्चों का ध्यान रखना। ये कहकर टोनी चिड़िया की वहीं मृत्यु हो जाती है। मम्मी, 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 तुम दोनों बहनें यहीं पर रहो, तुम्हारी माँ तो मर चुकी है और मैं अपने बेटे को लेकर यहाँ से जा रहा हूँ। पापा आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? पापा हमारा आपके सिवा कौन है, हम तो दोनों छोटी ही हैं अभी। अरे तो मैं क्या करूँ, तुम्हारा बोझ नहीं उठा सकता हूँ मैं। मैं अपने बेटों को लेकर जा रहा हूँ, अपने बेटों को पालूंगा, जो तुम्हारे मन में आए तुम वो करना। ये कह करके टोना चिड़ा वहाँ से अपने बेटे राजू को लेकर के चला जाता है। मम्मा, मम्मा, मम्मा तो चली गई, अब पापा भी चले गए। बहन, हम तो अब अनाथ हो गए, अब हमें एक दूसरे का सहारा बनना पड़ेगा। वो दोनों रो रही होती हैं। उनकी आवाज़ सुनकर बुलबुल उनके पास आती है। अरे अरे बेटा, तुम क्यों रो रही हो? बुलबुल आंटी, हमारी मम्मा, मम्मा की मृत्यु हो गई और पापा भी हमें छोड़कर चले गए। अब हम क्या करेंगे? बेटा तुम परेशान मत हो, तुम दोनों मेरे साथ रहना, मेरी बेटियां बनकर। टोना चिड़ा अपने बेटे राजू को बहुत लाड प्यार से पालने लगता है। धीरे धीरे समय बीतता जाता है और उसका बेटा भी बड़ा हो जाता है। अरे बेटा, अब तो तू बड़ा हो गया, अब तू मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। मैं सोच रहा हूँ तेरी शादी करा दूँ।
ठीक है पापा, आप जहाँ बोलेंगे मैं वहाँ शादी कर लूँगा।
हाँ बेटा, मुझे पता है, तोती की एक बेटी है, हम उसे देखने जाएंगे। अगर वो तुझे पसंद आ जाती है तो हम तेरी शादी करा देंगे।
अगले दिन वह दोनों लड़की देखने जाते हैं।
अरे बहन जी, हमें तो आपकी लड़की बहुत पसंद है और हमारा राजू भी सरकारी नौकरी करता है, आपकी बेटी को बहुत खुश रखेगा।
हाँ ठीक है, हमें भी ये रिश्ता मंजूर है। अगले दिन दोनों की शादी हो जाती है। धीरे धीरे समय बीतता जाता है। अजी सुनते हो,
मुझसे आपके बूढ़े पापा की देखरेख नहीं होगी, अब अब नहीं कर सकती मैं। आप एक काम कीजिए, आप इन्हें घर से निकाल दीजिए। जो हुक्म मेरी बीबी। बिल्कुल। पापा, पापा। हाँ बोल बेटा, क्या हुआ है? मेरी बीवी आपकी सेवा करते करते थक जाती है पूरा दिन, उससे आपकी सेवा नहीं हो पाएगी, इसीलिए आप इस घर से निकल जाइए। क्या बेटा, मैंने तुझे बचपन से लेकर अब तक पाला, इसलिए कि तू अपनी बीवी के कहने पर मुझे निकाल देगा? अरे पापा, मेरे बस की बात नहीं है अब आपका आगे खर्चा उठाना या आपको पालना, आप हमारा घर खाली कर दीजिए। बेटा, ये तू क्या कह रहा है? क्या भगवान मुझे मेरे कर्मों का फल दे रहा है कि मैंने अपनी दोनों बेटियों को ऐसे ही छोड़ दिया और तुझे लेकर आ गया? पापा, आप यहाँ से जाएंगे या मैं आपको धक्का देकर बाहर निकालूं?
इतने ही राजू अपने पिता को धक्का दे देता है। उसका पिता रोता हुआ उसी जगह जाता है जहां उसने अपनी बेटियों को छोड़ा होता है।
<laughs> तुम सही कहती थी भगवान, मुझे लड़का और लड़की में फ़र्क नहीं करना चाहिए। अरे बेटों से अच्छे तो बेटियां होती हैं, कम से कम अपने माँ बाप का दुख दर्द तो समझती हैं। ये बेटे तो बिल्कुल किसी के नहीं होते हैं। <laughs>
अरे पापा, आप, आपको क्या हुआ और आप रो क्यों रहे हैं? और राजू कहाँ है?
बेटा, बेटा, उसने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, मैंने तुम्हें ऐसे ही मरने के लिए छोड़ दिया, मुझे माफ़ कर दो। <laughs>
अरे पापा जी, आप परेशान क्यों हो रहे हैं? आपकी बेटी अभी जिंदा है, आपको हमारे होते हुए कोई तकलीफ नहीं होगी। आपकी बेटियां मरी नहीं हैं, हम हैं ना आपकी खिदमत करने के लिए, आपका सहारा बनने के लिए। आपको किसी लड़के की ज़रूरत नहीं है, हम लड़कियों के होते हुए।
एक जंगल में टोनी अपने पति राजू के साथ फल बेचा करती थी। एक दिन उसका पति राजू उसकी ही पड़ोस में रहने वाली काकी नाम की चिड़िया से शादी कर लेता है। जब ये बात टोनी को पता चलती है तो वह अपने पति राजू से मिलने उसके घर जाती है। क्यों किया आपने ऐसा? क्यों की किसी और से शादी? <laughs> क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? <laughs> अगर ऐसा नहीं करता तो क्या करता? तूने क्या दिया है मुझे? वो दो लड़कियां? मुझे लड़कियां नहीं चाहिए, मुझे लड़का चाहिए था, लड़का। लेकिन तूने दो लड़कियों को जन्म दिया, तो क्या करूं? वहीं पर रहूं, अपनी ज़िंदगी बर्बाद करूं, पहले उन्हें बड़ा करूं, फिर उनकी शादी करने के लिए दहेज इकट्ठा करूं? मेरे बस का नहीं था। मुझे लड़का चाहिए था जो तू मुझे नहीं दे सकी, इसीलिए मैंने इससे शादी कर ली। अब ये मुझे लड़का देगी। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? वो दोनों आपकी ही बेटी हैं, भगवान से कुछ तो डरो। हाँ हाँ, जा यहाँ से, ठीक है, बहुत देख लिया तेरा रोना, जा यहाँ से। के कहकर राजू उसे वहाँ से भगा देता है। बेचारी टोनी रोते हुए अपने घर आती है।
मम्मी, मम्मी, पापा ने दूसरी शादी क्यों कर ली? मम्मी, मम्मी, उन आंटी से पापा ने शादी क्यों कर ली? <laughs> वो आंटी तो बहुत बुरी है, अच्छी भी नहीं है। बेटा, मैं किसी को क्या दोष दूं जब मेरा खुद का ही नसीब खराब है तो। <laughs>
अगले दिन टोनी फल बेचने के लिए दुकान पर जाती है। वहाँ पर धन्ना नाम के एक सेठ आते हैं और वह टोनी से कहते हैं,
देख टोनी, तूने अब तक मेरी दुकान के सामने अपना ठेला लगाया, मैंने तुझे कुछ नहीं बोला, लेकिन अब तुझे यहाँ से ये ठेला हटाना पड़ेगा। मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा कि मेरी दुकान के सामने कोई ठेला लगाए। सेठ जी, मेरे पति ने भी मुझे छोड़ दिया है, मैं कहाँ जाऊँगी अपनी बच्चियों को लेकर के, मैं क्या काम करूँगी, मुझ पे दया कीजिए।
हाँ हाँ, बहुत दया कर ली मैंने तेरे ऊपर, अब कल से यहाँ पर मत आना तू ठेला लगाने के लिए। की कहकर धन्ना सेठ वहाँ से चले जाते हैं। बेचारी टोनी बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है। वह सोचती है,
मैं अब क्या करूँ, मैं अपना ठेला कहाँ लगाऊँ? ऐसा करती हूँ, मैं मैं जंगल की साइड अपना ठेला लगा लेती हूँ।
वह जंगल की तरफ अपना ठेला लगा लेती है। वह पूरे दिन इंतज़ार करती है, परंतु एक भी ग्राहक उसके फल खरीदने वहाँ नहीं आता है।
ये तो इतना सुनसान रास्ता है, यहाँ पर तो कोई ग्राहक भी नहीं आ रहा। अगर ऐसे ही चलता रहा तो दो चार दिन में मेरे सारे फल ख़राब हो जाएंगे। समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ।
ऐसे ही पाँच छः दिन बीत जाते हैं। टोनी के सारे फल खराब हो जाते हैं। वह बहुत उदास बैठी होती है और सोच रही होती है, मेरे तो सारे फल खराब हो गए और मुझे तो अपनी बच्चियों को भी पालना है। ऐसे तो काम नहीं चलेगा, मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, पर मैं कौन सा काम करूँ, मुझे ये समझ नहीं आ रहा है। इतनी ही उसकी बेटियाँ उसके पास आती हैं। मम्मी मम्मी हमें दो रुपए दे दो, हमें गोला खाना है। बेटा मेरे पास पैसे नहीं है। मम्मी मम्मी दो ना, मुझे गोला खाना है। और गोले वाले रोज़ रोज़ भी नहीं आते, वो एक ही बार आते हैं हफ्ते में। प्लीज़ मम्मी पैसे दे दीजिए ना। बेटा मेरे पास पैसे नहीं है। मम्मी मुझे गोला खाना है। टोनी सोचती है, अरे क्यों ना मैं गोले का ही ठेला लगा लूँ, क्योंकि गर्मियाँ भी चल रही हैं और गोला तो सभी खाते हैं, बच्चे भी और बड़े भी। ये सोचकर वह बाज़ार जाती है और सारा सामान लेकर आती है। अगले दिन वह गोले का ठेला लगा लेती है। देखते ही देखते उसके सारे गोले भी बिकने लगते हैं और वह अपनी बच्चों के साथ खुशी-खुशी जीवन व्यतीत करने लगती है।